लो फ्रेंड्स मैं एक लिए से दुट्र पाटे से आप लोगों का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं फ्रेंड्स हम पढ़ रहा हैं मॉडल अक्जिलरी के बारे में किसके बारे में मॉडल अक्जिलरी के बारे में ठीक है और मैंने क्या लिख़्ा है एडवाइज, सजेशन और अब्लिकेशन अगर हम इन सब के बात करें तो इन सब को reflect करने के लिए हमारी मॉडल अक्जिलरी आती है सुड़ अब हम बात करें सुड़ की तो सुड़ का हम यूज़ करते हैं जनरल सेंस में ठीक है, जनरल सेंस में, जनरल सेंस का मतलब क्या हुआ, कि कोई भी किसी को भी आजकल सजेसन देता हुआ घूम रहा है, ठीक है, और वो not so important, मतलब वो important नहीं है, हम चाहें तो उसको avoid भी कर सकते हैं, ठीक है, अगर हम बात करें must की, तो ये क्या होता है, इसका हम यूज करते ह external force के लिए, ठीक है, external force ये discipline के लिए, discipline rule दिखाने के लिए हम इसका यूज करते हैं, ठीक है, मतलब नियम के लिए, अगर हम बात करें have to की, तो have to का हम यूज करते हैं, past of have to के लिए, ठीक है, अगर हम बात करें ought to, इसे हम क्या पढ़ते हैं, इसे हम कहते हैं, पढ़ते हैं ought to, ought to का हम यूज़ करते है socially या morally required उसके लिए हम इसका यूज़ करते हैं मतलब समाज में जैसे जरुवत था उसके according अब अगर मैं question को समझने की कुछिस करूँ तो उसके पहले मैं आप से कुछ sentence करता हूँ आप उसको ध्यान से समझ जीएगा अगर मैं आप से कहूँ you should attend the classes इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब हुआ यह general advice है आप चाहें तो इसको ignore भी कर सकता है मतलब not so important आपके लिए important नहीं है अगर मैं यह कहूँ you must attend the classes इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि मैं आपके भवीसे को लेकर बहुत concern हूँ ठीक है मैं चिन्ता चता रहा हूँ मैं आपके भवीसे को लेकर बहुत concern हूँ अगर मैं बात करो you have to attend the classes इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि मैं आपके उपर नियम थो पर आऊं ठीक है मैं आपके उपर नियम थो पर आऊं तो अगर हम बात करें इस question कि यहां पर लिखा हुए राहूल looks very ill he consult a doctor अगर हम बात करें इस consult की तो इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यहां पर क्या समन्द में आ रहा है माल लीज़े किस कोई बी इंसान है जो बिमार है तो उसको अपसे बहुत जरूरी है रहत clay more important होती है ठीक है तो उसको कंशuman करना बहुत जरूरी है तो हम यह बस्करी महμέ्स करेंग्ए हम यहाँ पर यूज़ करेंगे must का ऐखारे अगर हम बात करें सीखा said that C attend a seminar in her office तो यहाँ पे देखें तो यहाँ पर बात आ रही है पास्ट की ठीक है बात आ रही है पास्ट की और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है यहाँ पे लिख़ा हुआ है, seminar और office की बात की गई है अगर हम बात करें, seminar या office की तो यहाँ पे तो अपना नियम, मतलब कुछ चलना नहीं है ठीक है? अब यहाँ पे बात आती है, नियम थोपने की यहाँ पे तो हमारी मरज़े तो चलेगी नहीं यहां पे बात किसकी है? नियम न थो अपने की और बात पास्ट में की गई तो यहां पे हम किसका यूज करेंगे हमाली जी किसे भी इंसान की कार है अब वो old दिख रही हो या फिर new दिख रही हो अगर हमने उस से कहा है कि अपनी कार को चेंज करो तो ये उसके लिए क्या हो गई, जनरल से एडवाईज हो गई, अब चाहे तो वो इसे इगनॉर भी कर सकता है, ठीक है, तो इसके लिए हम यहाँ पे किसका यूज करेंगे, सुड का यूज करेंगे हमने conditional sentence में, conditional sentence में, एक sentence को पढ़ा था, और वहाँ पे हमने पढ़ा था, if you should, you के पास should लिखा हुआ है, if you should go to market, bring some snacks for me, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यह हुआ, कि अगर market जा रहे हो, तो मेरे लिए snacks लेते आना, ठीक है, यह जनरल से advice होई, यह जनरल से क्या होई, ज अगर यही should के जगह, मैं must का यूज करूँ, इसका मतलब में क्या समन में आता है, इसका मतलब यह समन में आता है, कि more important to do, more important to do, मतलब यह करना ज़रूरी ही है, कि अगर तो market जा रहा हो, तो तुम्हे snacks लाना ही पढ़ेगा, ठीक है, तो अगर यहाँ पे must का यूज करते है तो उसका मतलब वो होता है, इसे का हमने inversion किया था, किस से, should you go से, तो यह हमारा conditional sentence का sentence हुआ, जिसको हमने पढ़ा था, वहाँ पे, अब अगर हम यहाँ पे समझे, तो यहाँ पे लिखा हुआ है, one keep, once promise, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है, should, यहाँ लिखा है must, तो हम यह यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, हम यहाँ पे should या must में से क्या यूज़ करेंगे, तो जाहिर से बात है, हम यहाँ पे must यूज़ करेंगे, ठीक है, क्यों यूज़ करेंगे, क्यों क्यों यूज़ करेंगे, क्योंकि वादा किया है, तो वादा निभाना पड़ेगा, ठी परकिन आपने से कुछ लोग कहेंगे कि सर यह तो यह तो सोचली या मोरली बात है ठीक है यह वाइदा करना क्या हुआ ethical या moral बात है तो हम यहाँ पर ought to का भी use कर सकते हैं अगर दिया होता तो ठीक है लेकिन अगर हम एक बात को समझे तो ये जो समाज या morally जो बात होती है उसको हम चाहें तो ignore भी कर सकते हैं ठीक है जो समाज कहता है जो moral values कहती है हम उने चाहें तो उनके आधार को हम छोड़ भी सकते हैं लेकिन हम उसको एगनौर भी कर सकते हैं लेकिन अगर हम बात करें promise की तो हम promise को किसी के मतलब किसी को अगर हमने वायदा किया है तो हम उसे एगनौर नहीं कर सकते अब अगर हम इस बात को ध्यान से समझें तो हम समझने की कोशिच करें, तो यह जो सुड होता है, यह सुड और यह जो ओट्टू होता है, यह दोनों किसकी बात करते हैं, यह दोनों जनरल सेंस की बात करते हैं, ठीक है, यह जो सुड का जो लेवल होता है, वो तोड़ा चोटा होता है, और जो ओट्टू का लेवल होत तो आप एसा करें जैसे कर मैं कहूं मालीज आप रूट पर जा रहा है और जो टैप है वो खुली हुई है तो आप क्या कहेंगे आप यह कहेंगे कि लोगों को पानी का यूज करने के बाद टैप को बंद कर देना चाहिए अब अगर वही पानी की वेस्टेज वहां पर आप जय्दा समयं में आती है मतलब पानी की वेस्टेज यहां पर आप मस्ट का यूज करेंगी किसका यूज करेंग का मटल अक्जिलरी के चोटे से बदलाव से पॉइं 2022 बदल जाता है हुआगर मैं कहूँ ए इस ब्रें छूम इंड-वाद रीच एं टाइम मैंने पहला संटिं मैंने कहा I have to reach home in time इसका मतलब क्या हुआ तो मैंने क्या कहा मैंने कहा I should reach home in time इसका मतलब क्या हुआ कि मैं घर जाओ या न जाओ क्या फर्क पड़ता है मेरे लिए उतना important नहीं अगर मैं बात करू I must reach home in time इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब हुआ कि मैं अपने घर जाने के लिए बहुत concern हूँ ठीक है? मेरे लिए घर जाना more important है बहुत ज़ादा important है लेकिन अगर मैं वही बात करूँ I have to reach home in time इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि मेरे घर में discipline है मेरे घर में discipline है कि मुझे इतने समय तक घर पे पहुँच जाना है ठीक है? मेरे घर पे क्या discipline है तो model luxury क्या करती है? model luxury point of view को बदल देती है अगला लिखा हुआ है we pay the tax otherwise the department may might penalize इसे पढ़ते हैं penalize us पैनल तो हम उसे कहते हैं जो किसी के frame की बात करता है ठीक है? तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? अगर मालेजी कि आप tax pay नहीं करते हैं तो department आपको क्या करेगा? department आप पे penalty लगाएगा तो वो जो possibility है वो strong possibility होई जब strong possibility होई तो यहाँ पे हम किसका use करेंगे? यहाँ पे हम use करेंगे में का ठीक है? अगर हम बात करें तो यह जो बात होई वो नियम के बात हो गई जब नियम के बात हो गई तो यहाँ पे हम किसका use करेंगे? जब बात है नियम की तो हम यहाँ पे use करेंगे किसका? have to का use करेंगे? ठीक है? आप यहाँ पे अपने मर्जी नहीं दिखा रहे हो ठीक है जो department है वो penalize कर रहा है आप पे penalty लगा रहा है तो हमने make का यूज किया ठीक है आप यहाँ पे मर्जी नहीं दिखा रहे हैं यह बात है नियम की इसलिए यहाँ पे हमने have to का यूज किया अब student चाहे है तो इसको mislead भी कर सकते हैं कैसे वो यह कह सकते हैं वो यह कह सकते हैं कि sir यहाँ पे हम must का यूज कर सकते हैं concern पे तो दिखा सकते हैं अगर आप must का यूज कर रहा हैं तो आपके सामने इतनी बातचीत यहाँ तक इतनी बातचीत नहीं कहनी जाहिए मतलब sentence में इसका use नहीं किया जाना चाहिए दूसरी तरीकी से समझता है जैसे मैं इसे एक example से समझता हूँ जैसे मैंने आप से कहा You should wear helmet माल लिजे कि आप bike से मेरे सामने आ रहे हैं मतलब मेरे सामने से गुजर रहे हैं तो मैं बाइक को रोके कहा You should wear helmet फिर मैंने दूसरा sentence का You must wear helmet फिर मैंने दूसरा sentence का You have to wear helmet तो मैंने कहा You should wear helmet इसका मतलब क्या हूँ इसका मतलब यह हूँ कि आपके लिए जनरल से बात हूँ या पहने चाहिने पने क्या फरक पड़ता है ठीक है लेकिन अगर मैं कहूँ You must wear helmet इसका मतलब क्या हूँ कि मैं आपके भविसकों लेकर concern हूँ मैं आपके भविसकों लेकर चिंतित हूँ ठीक है और आपके लिए helmet पहनना बहुजरूरी है अगर मैं बात करो You have to be a helmet इसका मतलब क्या हूँ इसका मतलब यह हूँआ कि helmet पहन लो ने तो आगे पुलिस खड़ी है वो क्या करेगी वो आपका चलान कर देगी या आपका टिकट कर देगी तो model auxiliary के छोटे से change से point of view जो होता है वो बदल जाता है model auxiliary क्या करती है point of view को दिखाती है फिर हम अगले के बात करते हैं आप यहां पर लिखा हुआ है Ravi return the money which he borrowed from me अगर इसको हम समझे इसको हम समझे कि किसी इंसा ने पैसा लिया है ठीक है तो अगर हम समाज के साब से समझे तो किसी इंसा ने पैसा लिया है तो उसको लोटाने भी चाहिए क्या कोई समान के साब से यह काम करता है नहीं अगर आपको पैसा मदलब return लेना है तो आपको अपना concern दिखाना पड़ता है ठीक है आपको अपना concern दिखाना पड़ता है अगर हम यहां पर how to का यूज करें तो इसका मदलब किया हुआ इसका मदलब यह हुआ कि आपने कोई lease या deal discipline के according sign की हुई है लेकिन आपने ऐसा यहां तो कुछ किया नहीं ठीक है तो यहां पर हम किसका यूज करेंगे यहां पर हम यूज करेंगे मस्ट का किसका यूज करेंगे हम यहां पर हम मस्ट का यूज करेंगे model auxiliary meaning और point of view दोनों को बदल थी यहां पर हमारा point of view बदल गया ठीक है अब हमारे सामने बात आती है purpose की ठीक है purpose को अगर सामने की कुछिश करें तो मैं जैसे आपको एक sentence करता हूं मैं English पढ़ता हूं ताकि मैं exam qualify कर सकूं यहां पर आप observe करिएगा purpose क्या है मेरे दोस्तने लाग टिसट पहनी है ताकि वो खुबसूरत दिख सके purpose क्या है इसका मतलब हमें समन में आया कि purpose दिखाने के लिए purpose बताने के लिए हमें एक नहीं हमें दो sentences की जरूत होती है ठीक है हमें दो sentences की जरूत होती है जैसे मैंने कहा मेरे मैं English पढ़ता हूं ताकि मैं exam qualify कर सकों तो यहां पर purpose क्या है exam pass करना ठीक है तो action क्या है पढ़ना मेरे दोस्तने लाग टिसट पहनी है ताकि वो खुबसूरत दिख सके तो यहां पर purpose क्या है खुबसूरत दिखना ठीक है तो action क्या हो हमारा इसका मतलब हमें ये समन में आया कि purpose बताने के लिए हमें एक नहीं हमें दो sentence के जरूत होती है एक बताता है हमें action और एक बताता है हमें purpose ठीक है और इन्हें जोडने के लिए किसके जरूत होगी preposition की नहीं इन्हें जोडने के लिए में conjunction का use करना होगा है हम conjunction का use ठीक है अब nyion क्याता है कि इन्हें के लिए conjunction so that का use करता है वैसे हम conjunction बढशुके है ठीक है आप जाकर conjunction की video को देख सकते हैं अगर हमारा action present में है तो हम किस का use करते हैं तो हम use करते हैं purpose दिखाने के लिए model auxiliary मे का अगर हमारा action past में है तो हम अपना purpose बताने के लिए use करते हैं might का ठीक है अब हम इसको एक example से समझते है तो यहाँ पर लिखा हुआ है he worked hard so that he will qualify the exam यहाँ पर जो action लिखा हुआ है वो past में लिखा हुआ है ठीक है action past में लिखा हुआ है जो भी लिखा हुआ है हमारा action यह past में लिखा हुआ है past में लिखा हुआ है उसके बाद हमने यहाँ पर so that का use किया यहाँ पर so that लिखा हुआ है तो past के बारे हम बात कर रहा है तो यहाँ पर हम will को अठा के किसका यूज़ करेंगे माइट का यूज़ करेंगे परपस दिखाने के लिए ठीक है यहाँ पर लिखा हुआ है run fast so that you can catch the bus यहाँ पर जो हमारा action है वो किसमें है present में है action present में है उसके बाद किसका यूज़ किया गया so that का यूज़ किया गया जो present की बाद किया है तो यहाँ पर परपस दिखाने के लिए किसका यूज़ करेंगे में का यूज़ करेंगे ठीक है अब इस sentence को धियान से दिखिए यह common sense का एक question है we'll leave so that we will eat यहाँ पर हम कैसे correction करेंगे तो अगर हम इस sentence को समझे तो जो तुपके बाद होते हैं वो क्या बोलते हैं वो बोलते हैं कि बच्चों so that के बाद हम maya might का use करते हैं ठीक है इसके बाद आप न पूछेंगे और न मैं आपको बताऊंगा ठीक है और ऐसी भीवस अत्माएं हमेज़ा भीवस करके आती है यहाँ पर तो हम तुपका नहीं लगा रहा है यहाँ पर तो हम समझने कोशिश कर रहा है और इस sentence को देखकर हमें यह समझ में आता है कि कहीं यहाँ परपस की जगा action और action की जगा purpose तो नहीं बताया गया है ठीक है अगर ऐसा use हुआ है तो यहाँ पर हम देखने की कोशिश करें तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे हम यहाँ पर लिखेंगे वी के साथ it क्योंकि यह हमारा क्या है action है ठीक है वील लिव सो दैट वी विल इट तो हमारा action क्या है हमारा action है it यह हमारा action हुआ उसके बाद हमने लिखा so that ठीक है हमने live की जगा क्या लिखा it को लिखा और फिर यहाँ पे हमने we के बाद जो will लिखा है यहाँ पे हम किसका यूज़ करेंगे make का यूज़ करेंगे purpose दिखाने के लिए हमने make का यूज़ किया we में live ठीक है तो हमें यह धान रखना होगा कि कभी कभी एक्जाम में action की जगा purpose और purpose की जगा action का यूज़ किया जाता है ठीक है अगला हमारे समने point आता है और अगला हमारा concept यह है कि action और purpose हमें लिखा हुआ मिले और conjunction की जगा हम यूज़ करेंगे किसका लेस्ट का किसका लेस्ट का इसे हम पढ़ते हैं लेस्ट लिस्ट नहीं से हम पढ़ते हैं लेस्ट ठीक है अब इस लेस्ट का मतलब क्या होता है take the last communist inside 1990 अब यह क्याहां कि अंदर ही निगेटीवят जब चुपी होई है इसलिए पर पस बताने के लिए हम कि इसके साथ नॉट का यूज नहीं करते हैं कि अगर हम किस का? सुट का यूज दे कि सुट का यूज करते हैं. सुट का यूज लिए हम सुट का यूज करते हैं. और जब тоящ is शुट का यूज कर रहे हैं तो इसके लिए हमें एक और चीgraph arrangements वाली वर्ब negative sense value verb इसका हम use करते हैं purpose बताने के लिए हमने क्या क्या सिखा action और purpose बताने के लिए अगर connection की जगा last का use किया गया है तो हम purpose बताने के लिए not का use नहीं करते है क्योंकि last में ही negative meaning चुपा हुआ है इसका मतलब होता है कहीं ऐसा no हो तो इसमें negative meaning है और purpose बताने के लिए चाहे action present में हो या past में हो हम should का use करते हैं और negative sense वाली verb का use करते हैं जैसे अगर हमने जो sentence बढ़ा he worked hard इस so that की जगा अगर मैं list का use करूँ ठीक है? so that की जगा मैंने यहाँ पे किस का use किया? यहाँ पे लिखा हुआ है he worked hard यहाँ पे मैंने last का use किया जब मैंने यहाँ पे last का use किया तो इसके बाद मुझे क्या चाहिए? इसके बाद मैंने यहाँ पे question में क्या लिखा है? he लिखा है मैंने यहाँ पे question में यही लिखा है तो इसके बाद मुझे क्या करना होगा? इसका बाद मुझे क्या यूज करना होगा विल को हटा कर मायट को हटा कर परपस दिखाने के लिए हमें सुड का यूज करना होगा ठीक है तो हम यहाँ पे किसका यूज करेंगे हम यहाँ पे यूज करेंगे सुड का ठीक है वो कॉन सी है negative sense वाली verb तो negative sense वाली verb के लिए हम यहाँ पर क्या use करेंगे हम यहाँ पर use करेंगे he should disqualify the exam disqualify the exam यह हमारी negative sense वाली verb है अगर हम इस sentence के बात करें यहाँ पर लिखा हुआ है run fast इस list की जगा sorry, is so that की जगा हम किसका use करेंगे last का use करेंगे यहाँ पर हमने use किया किसका last का ठीक है अब last के बात हमें पता है कि हम यहाँ पर किसका use करेंगे you should ठीक है और negative sense वाली verb यह उपर का question है हम उसी के recording यहाँ पर कर रहा है तो हम यहाँ पर क्या use करेंगे you should catch की जगह हम यहाँ पर क्या उज़ करेंगे miss miss the bus अब यहाँ पर लिखा हुआ है we it so that we may leave तो यहाँ पर हम यहाँ पर यूज किया we it फिर हम यहाँ पर क्या उज़ करेंगे list so that की जगह list we अब यहाँ पर हम इस will को हटा कर में को हटा कर किसका यूज करेंगे इनको हटा कर हम यहाँ पर यूज करेंगे अब यहाँ पर अगर हम समझें तो अगर यहाँ पर हम हिंदी से समझें जैसे आपके हिंदी के teacher ने आपको बताया होगा कि सुट का मतलब क्या होता है चाहिए ठीक है सुट का मतलब होता है चाहिए इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यहां पर यह समझ में आया कि यहां पर तुमर जाना चाहिए इसका मतलब यही निकल किया रहा है कि मर जाना चाहिए तो हमने मॉडल अगजली का अब तक यूज कैस अगर हम इस not को समझें, तो ये negative meaning बता रहा है, ठीक है, और इस careless को समझें, तो ये भी negative meaning को बता रहा है, ठीक है, और mathematics ने एक बहुत अची बात सिखाई है, वो रूप क्या है, negative into negative, मिलके क्या बनाता है, positive, ठीक है, negative into negative, मिलके क्या बनाता है, positive बनाता है, यहाँ पर ये तया कर रहा है positive meaning ठीक है जैसे कर हम समझे मैं जूटハ नहीं बोलता इसका मतलब क्या हुआ जूट नीगेटिव नहीं negative मिलके क्या बना रहा है positive meaning बना रहा है तुम तेरी से नहीं आये Dary Negative, नहीnh Negative मिलके क्या तैयार कर रहे है मिलके Positive Meanning तयार कर रहे है अगर हम इसको यहाँ पे समझे तो यहाँ पे हमने Conjunction के तवर पर Last का उज़ किया Last Negative और यहाँ पे Negative Sense वाली वर्ब है तो यह भी Negative मिलके ये क्या बना रहे है मिलके ये positive meaning को तयार कर रहे है ठीक है तो यहाँ पे हमने ये समझा कि ये list क्या है ये negative है ठीक है और ये die क्या है ये negative है और ये मिलके क्या बना रहा है ये मिलके positive meaning को तयार कर रहा है ठीक है तो इसी को हम कहते हैं language इसी को हम कहते हैं कि model auxiliary को इसी तरह से हमें पढ़ना है उमेरे दूस्तों आपको ये वीडियो पसंद आयोगी आप इसे लाइक और सिस्क्राइब करिएगा और कल हम एक बहुत ही बड़ा खुलासा करेंगे कि फ्यूचर नाम का कोई टेंस नहीं होता ठीक है और वो क्यों नहीं होता इसका हम कल खुलासा करेंगे तब तक के लिए आप देखते रहें मेरे वीडियो जण्यवाद